नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। मैं सर्वेश त्रिपाठी आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आपको पता है कि आपने मेरे पीछे देख भी लिया होगा कि ये जो वीडियो आ, मैं बनाने जा रहा हूं ये किस पे किससे संबंधित है। तो आपको पता है कि इसका जो रिलेशन है वो आपके DSSSB जो दिल्ली सेवा अधीनस्थ चयन बोर्ड है उसके द्वारा एक वैकेंसी को अनाउंस किया गया है जो आपके टीचिंग और नॉन टीचिंग पोस्ट की वैकेंसी है। ध्यान रखेंगे टीचिंग और नॉन टीचिंग पोस्ट की ये जो वैकेंसी है इसका नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन जो यानी फॉर्म भरना जो नोटिफिकेशन तो आपको एक हफ्ते पहले ही, डेढ़ हफ्ते पहले ही देखने को मिल गया था, लेकिन इसकी जो फॉर्म भरने की तिथि है यानी जो फॉर्म का डेट है वो अभी आना शुरू हुआ है। तो ध्यान रखेंगे 9 तारीख से ये फॉर्म भरना शुरू किया जाएगा। इसमें आपकी जो टीचिंग और नॉन टीचिंग पोस्ट की वैकेंसी है, इस टीचिंग और नॉन टीचिंग पोस्ट को लेकर के हम लोगों ने जो नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए ना यहां पर वैकेंसी की बात करें तो ये आपके नॉन टीचिंग पोस्ट में जो वैकेंसी आई है उसके लिए हम लोगों ने एक प्रॉपर कोर्स लॉन्च भी किया है और आपको पता है कि इसके कोर्स के बारे में आपको बताया भी गया होगा, एक वीडियो के माध्यम से आपको बता भी दिया गया होगा। ध्यान रखेंगे एक छोटा सा ओवरव्यू लेते हैं कि किस तरीके की वैकेंसी है और कितनी क्या पोस्ट है इनके बारे में। उसके बाद से हम लोग हमारा जो आज प्राइमरी फोकस होगा कि आप जनरल अवेयरनेस कैसे तैयार करें, इस तरीके की जो आपके जनरल अवेयरनेस तैयार करने में जो आपकी प्रॉब्लम आती है, जो आपको समस्या आती है, उस जनरल अवेयरनेस के समस्या का समाधान जो करना है वो आपका बेसिकली इसी के लिए है। तो ये वीडियो जो फुल्ली सेंटर्ड है आपका सेंटर जो आपका जनरल अवेयरनेस है उस पर आपका पूरी तरीके से केंद्रित है। ध्यान रखेंगे यहां मैं बात कर दूं नॉन टीचिंग पोस्ट में आपके एलडीसी और आपके स्टेनो की पोस्ट आई है जो लगभग आपके कितनी है तेईस सौ चौवन पोस्ट है, जिसमें आपके पैटर्न ऑफ एग्जामिनेशन की अगर मैं बात करूं तो आपको पता है स्टेनो में आपको पता ही होता है कि रिटन एग्जाम तो दोनों में होगा, एमसीक्यू बेस्ड एग्जाम होते हैं और स्टेनो टाइपिंग और स्टेनो स्किल जो होती है आपकी यहां पर बताई जाती है। इसी तरीके से वैकेंसी के बारे में भी देख लेंगे, two three two three five four vacancy है। इसमें मैं बात करूं रिटन एग्जाम का पैटर्न कैसा होता है तो रिटन एग्जाम का पैटर्न आपको ऐसे देखने को मिलेगा। ये बेसिकली आपको रिटन एग्जाम का पैटर्न है जिसमें आपके टू सौ, टू हंड्रेड क्वेश्चन किसके बारे में दो घंटे में आपको करना होता है। चलिए यहां पे अगर मैं बात करूं तो इसमें आपके सेक्शंस जो होंगे वो पांच सेक्शंस होंगे। पांच सेक्शंस के बारे में आपको बताया गया है। जीए है, मैथ्स है, हिंदी है, इंग्लिश है और कंप्यूटर है, जिसमें आपके टोटल 200 नंबर्स हैं। एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा और 0.25 आपकी क्या होगी, मार्किंग होगी, निगेटिव मार्किंग जिसे हम कहते हैं। ध्यान रखेंगे ये निगेटिव मार्किंग का प्रोसेस है। निगेटिव मार्किंग आपकी जो होगी वो आपकी 0.25 है, तो निगेटिव मार्किंग अपने ध्यान में रख लेंगे। ये आपके रिटन एग्जाम का पैटर्न है। रिटन एग्जाम के पैटर्न में हमारा जो मेन मेन चीज है कि how to prepare, क्या करना है आपको, how to prepare general awareness.
जनरल अवेयरनेस को हम कैसे प्रिपेयर करें, कैसे तैयार करें ताकि कम समय में हमारा जनरल अवेयरनेस का बहुत सारा हिस्सा और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आते हैं इसमें, खैर अहम रोल तो सबका है। इस अहम रोल में मैं बता दूं, इसमें आपके जो सेक्शंस आते हैं, इन सेक्शंस में आपको पता चलेगा कि जो जीए का आपका पैटर्न होता है, इस जीए के पैटर्न में आपको पता है कि हमें जो देखने को मिलता है वो तीन तरीके के आपको जीएस देखने को मिलते हैं। एक तो आपका कोर जीएस कहलाता है, दूसरा आपका स्टैटिक जीके कहलाता है और तीसरा जो जीके होता है वो आपका करंट जीके कहलाता है। तो करंट जीके के बारे में, यानी करंट अफेयर्स जो होते हैं उन करंट अफेयर्स के बारे में, यानी अगर हमें जनरल अवेयरनेस तैयार करनी है तो जनरल अवेयरनेस तैयार करने में हमें तीन पोर्शंस आपको देखने होंगे। सबसे पहला जो पोर्शन होगा वो पोर्शन आपका करंट अफेयर्स, सबसे पहला पोर्शन आपका कोर जीएस से बनता है। दूसरा क्वेश्चन आपका कहां से बनेगा, दूसरा क्वेश्चन आपका बनेगा स्टैटिक जीके को लेकर के, और तीसरा जो बनेगा आपका करंट अफेयर्स के लेकर के। ध्यान रखेंगे, बहुत सारे एग्जाम को जितने प्रीवियस ईयर पेपर हुए हैं ना, उन प्रीवियस ईयर पेपर को देख करके एक एनालाइज आपके सामने लेकर के आ रहा हूं। मैंने लगभग आपके कुछ साल के पहले पेपर देखे हैं, लगभग सात आठ साल के पेपर को जब मैंने वॉच किया, उस वॉच करने में पेपर का जो एक नजरिया निकल करके सामने आया कि जीएस में क्वेश्चन लेवल का पैटर्न कैसा है, तो उसमें जो पैटर्न निकल के आया कि किस सेक्शन से कहां से कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, उन क्वेश्चंस को मैं यहां पर बताऊंगा। उन क्वेश्चंस को आपको बताते हुए चलूंगा कि कहां से किस सेक्शन को आपको ज्यादा तैयार करना होगा। तो कोर जीएस में हम सबसे पहले चलते हैं। कोर जीएस में ध्यान रखेंगे, कोर जीएस में आपके इतने चैप्टर से क्वेश्चंस बनते हैं। इतने चैप्टर से क्वेश्चंस कहां कहां से बन रहे हैं आपके, हिस्ट्री, पॉलिटी, साइंस, जियोग्राफी और साइंस से आप, इकोनॉमिक्स से आपके क्वेश्चंस बनते हैं और देखने को मिल रहे हैं। अगर पिछले ईयर जितने भी आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देखा जाए, लगभग प्रीवियस ईयर के जितने प्रीवियस ईयर को मैंने एनालाइज किया है, उस प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस में आपको एक बात यहां पे ध्यान रखना है कि आपको जो देखने को मिल रहा है ना, उसमें हिस्ट्री ध्यान रखेंगे, हिस्ट्री में आपको डीप हिस्ट्री नहीं पढ़नी होती है। हिस्ट्री का जो स्टैटिक पार्ट होता है कि कौन सी लड़ाई कहां हुई, किनके मध्य हुई, ये जो आपका है, जैसे मान लो आपका जैसे पूना पैक्ट हुआ, पूना पैक्ट का मेन इंपैक्ट क्या रहा, इसी तरीके से गांधी जी भारत में कब आए, उनका पहला सत्याग्रह कब हुआ, इस तरीके की जो अगर क्वेश्चंस देखा जाए तो इस तरीके के बेस जो आपके भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन है, ठीक ना, इसी तरह से भारत का पहला वायसराय कौन था, तो इस तरीके से जीएस पे जो आपके क्वेश्चंस बनते हैं ना, वो आपके कोर जीएस में हिस्ट्री का जो पार्ट है, इस तरीके के स्टैटिक वाले पार्ट से आपके क्वेश्चंस बनते हैं, जो आप ध्यान रखेंगे। अगर प्रीवियस ईयर पेपर में देखा जाए तो कम से कम आपके चार से पांच क्वेश्चंस इस तरीके से आपको देखने को मिलते हैं। चार से पांच क्वेश्चंस में अगर मैं आपको थोड़ा सा और आगे फर्दर बताऊं तो इन चार से पांच क्वेश्चन को मैंने बताया कि कैसे तैयार करना है आपको। इसका एक स्टैटिक वे होता है, हर चीज को आपको स्टैटिक वे में पढ़ना है। जैसे भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन हुए, आजादी के पहले जैसे राष्ट्रीय कांग्रेस की मैं बात उठा दूं तो राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो है, उस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे पहले अध्यक्ष कौन थे, ठीक ना। यहां पे इंडियन नेशनल कांग्रेस बना था, इसी में कब स्थाप स्थापना हुई। तो इस तरीके वाली स्टैटिक जीके वाले पार्ट से ना, इससे आपके क्वेश्चंस बहुत ज्यादा बनते हैं जो कई बार आपको देखने को मिलते हैं। तो ये स्टैटिक जीके का पार्ट है और स्टैटिक जीके में आपको ध्यान रखेंगे, ये आपको हिस्ट्री में इस तरीके के हिस्ट्री का एक सही तरीका से लेकर के आपको पढ़ते हुए चलना है। दूसरी मैं बात करूं पॉलिटी में, तो पॉलिटी में आपको पता है कि कौन से अनुच्छेद का क्या काम है, उसके बाद से कॉन्स्टिट्यूशन का निर्माण कैसे हुआ। तो इसमें भी जो आपको देखना है वो स्टेटिक पार्ट को देखते हुए चलना है कि कौन सा, जैसे मान लो अभी मैं बात करूं संविधान का निर्माण किस किस स्तर से हुआ, तो कौन सा एक्ट कब आया, भारत सरकार अधिनियम तो 1935 क्या है, यानी अगर मैं बताऊं इसी तरीके से कि कौन सी चीजें किस किस संविधान से भारत में ली गई हैं, ये सारी चीजें आपकी अनुच्छेद कौन किस अनुच्छेद को भारत की आत्मा, संविधान की आत्मा कहा जाता है, इस तरीके वाले जो क्वेश्चंस है ना आपके यहां से पॉलिटी से बनते हैं। डिटेल्ड एनालिसिस आपको नहीं करनी है, डिटेल्ड आपको पढ़ना नहीं है, स्टेटिक वाला जितना पार्ट होता है वही स्टेटिक यहां पर आपको पढ़ते हुए चलना है। इसी तरीके से मैं बात करूं साइंस में भी आपको वही देखने को मिलता है कि विटामिन ए की खोज किसने की, विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है, इस तरीके जीव विज्ञान की शाखा को हम क्या कहते हैं, इसी तरह से अगर मैं बात करूं जंतु विज्ञान की शाखा, तो ये सारी चीजें ही आपको पढ़नी है बिल्कुल स्टेटिक वे में। फिजिक्स में भी आपको ये देखना है, फिजिक्स वाली भी जो क्लास होती है, फिजिक्स वाली क्लास में आपको क्या करना है कि वही सारी चीजें पढ़नी है आपको जो आपको बेहतर तरीके से बताए। जैसे अगर मैं बात करूं जड़त्व का नियम, इसमें आपको गुरुत्व जो आपका न्यूटन का लॉ है पूरी तरीके से अप्लाई करके उसको नहीं पढ़ते हुए चलना है, बिल्कुल बेसिक सा, बिल्कुल आपको करंट जो आपके जो स्टेटिक वाला पार्ट होता है उस स्टेटिक वाले पार्ट को हम पढ़ते हुए चलेंगे, ठीक है ना। इसी तरह से आपके इकोनॉमिक्स में मैं बात करूं तो इकोनॉमिक्स के भी जो चार पांच क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं ना, आपको देखने को मिले हैं ये आपके, अगर मैं बताऊं तो इकोनॉमिक्स के ये जो क्वेश्चन देखने को मिले हैं ना, तो इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर पेपर में चार पांच क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। ये किस पे बनते हैं? ये जो बनते हैं बेसिकली आपके, ये बनते हैं कि जैसे मान लो भारत की पंचवर्षीय, पहली पंचवर्षीय योजना कब आई, ठीक है। उसी तरीके से ये पूछता है आरबीआई की स्थापना कब हुई, एसबीआई की स्थापना कब हुई, सबसे पहले भारत में सबसे पुराना बैंक कौन सा है, आरबीआई ने जो रे, रेट जारी करता है रिवर्स रेपो रेट, रे, जो आपका repo rate, reverse repo rate, ये क्या क्या चीज होती हैं, इन सारी चीजों के, यानी बेसिकली अगर देखा जाए तो इन सारे पार्ट्स में जो आपका इसका स्टेटिक पार्ट होता है ना, उस स्टेटिक पार्ट को ही आपको देखना है, यानी इस स्टेटिक पार्ट से आप किन चीजों को करेंगे। ज्योग्राफी की बात करें तो भारत से सटे कौन कौन से देश हैं, भारत से सटे कौन कौन से इंटरनेशनल सीमा बनाते हैं, जलीय सीमा कौन सी बनाती है, कौन सा राज्य इस देश से सटा हुआ है, कौन सा राज्य सबसे ज्यादा लंबा सीमा बनाता है, कौन से, अगर मैं बात करूं तो जैसे वन्य जीव अभयारण्य कहां कहां हैं, ये सारी चीजें आपके भूगोल में आती हैं जो जियोग्राफी का पार्ट है। तो ये भी आपका स्टेटिक पार्ट और इसके लगभग आपके दो से तीन क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। तो इसका ये लेवल का क्वेश्चन है, ये प्रीवियस ईयर आपको देखने को मिला है। इस प्रीवियस ईयर में मैं बता दूं, ये प्रीवियस ईयर में आपको इतने क्वेश्चंस देखने को मिले हैं, लगभग ये सात से आठ साल नौ साल के पेपर का एनालिसिस है। सात से आठ साल के नौ साल के पेपर के एनालिसिस में आपका यही है कि इस इस तरीके से इतने इतने नंबर के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। ये चार से पांच यहां पे देखने को मिले हैं। पॉलिटी में भी आपको तीन से चार, चार से पांच ऐसे ही मिलते हैं। इसी तरह से आपके तीन से चार, चार से पांच, दो से तीन साइंस में भी देखने को मिले हैं। दो से तीन क्वेश्चन आपके ये जियोग्राफी से देखने को मिले हैं। इकोनॉमिक्स में तीन से चार, तीन से चार, चार से पांच, इस तरीके से आपको क्वेश्चन देखने को मिले हैं। तो ये सारे पैटर्न आपके जो है ना इस पर बेस्ड हैं। अब हम बात करेंगे आपके जो स्टेटिक जीके का पार्ट है, जो बेसिकली आपका स्टेटिक जीके का पार्ट है, जो आप लोग लगभग सबसे ज्यादा जो कहते हैं ना कि सबसे ज्यादा छोड़ा जाने वाला पार्ट। तो अगर पिछले ईयर के पेपर को जब आप देखोगे ना, तो पिछले ईयर के पेपर में सबसे ज्यादा जो क्वेश्चंस बने यहां पर ही नहीं, अब आने वाले किसी भी एग्जाम में सबसे ज्यादा जो क्वेश्चंस बनते हैं ना आपके, वो सबसे ज्यादा क्वेश्चन ये मेजरली आपके तीन पार्ट्स ऊपर दिए गए हैं ना, चार पार्ट्स, इन्हीं से सबसे ज्यादा क्वेश्चंस बन रहे हैं आजकल। किसी भी एग्जाम को उठा के दे, देख लो, किसी भी एग्जाम का पैटर्न उठा के देख लो, चाहे सीजीएल का पैटर्न देख लो, चाहे एसएससी के कोई भी एग्जाम का पैटर्न देख लो, एसएससी के किसी भी एग्जाम में या फिर आपके एसएससी के ही नहीं, DSSSB के अगर प्रीवियस ईयर के पेपर को उठा के देखो तो इसमें आपके फेस्टिवल से, डांस एंड म्यूजिक से, स्पोर्ट्स से, बुक्स एंड ऑथर से, इंपॉर्टेंट प्लेसेस से, फेमस पर्सनालिटीज से, इंपॉर्टेंट डेट से और आपके मिसलेनियस आपके जो है ना, इस मिसलेनियस से आपको देखने को क्वेश्चंस मिलते हैं। मिसलेनियस मतलब क्या कि जैसे कुछ चीजें छूट जाती हैं उनमें हम इन चीजों को देख लेते हैं, कभी एक आध दो ऐसे आ जाते हैं, जैसे भारत के प्रथम चीजों में कि प्रथम भारत के प्रथम में कौन से हो गए। इसी तरह से मैं बता दूं अनुसंधान कौन कौन से हैं जिसमें आपके छूट जाते हैं अनुसंधान की मतलब अनुसंधान रिसर्च इंस्टीट्यूट कहां कहां है, तो ये सारी चीजें जो आपकी छूट जाती है इसको मिसलेनियस में रखा गया है। और अगर इनके ट्रेंड ऑफ ट्रेंड एनालिसिस किया जाए, अगर क्वेश्चन का ट्रेंड एनालिसिस किया जाए तो ट्रेंड एनालिसिस में आपको देखने को मिलता है कि फेस्टिवल एंड आपके जो है ना फेस्टिवल से क्वेश्चंस देखने को मिले हैं प्रीवियस ईयर में दो से तीन क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। इसी तरीके से अगर मैं बताऊं तो यहां पर म्यूजिक एंड जो आपके डांस और म्यूजिक हैं इसके लगभग दो से तीन क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। स्पोर्ट्स से भी आपके तीन से चार क्वेश्चंस देखने को मिले हैं, लगभग तीन से चार, हो सकता है जिसके नंबर भी कम हो सकते हैं, दो से दो भी देखने को मिल सकते हैं, हो सकता है तीन देखने को मिल जाए, हो सकता है आपको चार देखने को मिल जाए। तो इन सारी चीजों में क्या क्या पढ़ना, जैसे फेस्टिवल की अगर मैं बात करूं तो बेसिकली आजकल ट्रेंड में रहा है कि फसल उत्सव जो क्रॉप फेस्टिवल होते हैं वो क्रॉप फेस्टिवल कैसे मनाए जाते हैं, तो उनके बारे में क्या होता है। जैसे शास्त्रीय संगीत की अगर मैं बात करूं तो ये घराना किस संगीत से बिलोंग करता है, किससे संबंधित है, ये क्वेश्चन भी आपका पूछा जाता है। इसी तरह डांस में बात करूं तो किसी एक फेमस पर्सनालिटी का नाम दे दिया जाएगा और ये बताया जाएगा कि बताइए इनका संबंध किस डांस फॉर्म से है, तो इससे भी आपके क्वेश्चन यहां से बनने शुरू होते हैं, ठीक है ना। इसी तरह से स्पोर्ट्स में बात करूं तो स्पोर्ट्स में आपको जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे मान लो तीन चार तरीके से स्पोर्ट्स को तीन चार कैटेगरी में बांट करके हम तैयार कर सकते हैं। जैसे स्पोर्ट्स को अगर कैटेगरी में मैं बांटूं तो स्पोर्ट्स की कैटेगरी कैसे कैसे हो सकती है। स्पोर्ट्स की कैटेगरी अगर मैं बताऊं तो स्पोर्ट्स की कैटेगरी बेसिकली हो सकती है, पहली बात तो ट्रॉफी हो जाएगी, कौन कौन सी ट्रॉफी किस किस खेल से संबंधित है। दूसरा क्या बन जाएगा आपका, दूसरा ये बन जाएगा कि कौन सा जो खेल है वो इस खेल में प्रयुक्त तो होने वाली शब्दावलियां, जैसे कुछ वर्ड्स होते हैं जो इस खेल में पर्टिकुलर, जैसे मान लो क्रिकेट का सिंपल सा एग्जांपल ले लूं, जैसे आपसे कह दिया जाएगा कि नो बॉल किस खेल से संबंधित है, तो जाहिर सी बात है। उसके बाद से कह दिया जाएगा पिच जो होती है, मतलब मान के चलो जो क्रिकेट में, जो मान लो अगर क्रिकेट की बात करें तो क्रिकेट कहां खेला जाता है, क्रिकेट में जो बैट यूज होता है उसका वजन कितना होता है, इस तरीके वाले क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। तो इनसे भी आपके व्यापक क्वेश्चन होते हैं। बुक्स एंड ऑथर आपके दो से तीन क्वेश्चन तो देखने, दो तो क्वेश्चन देखने को ही मिलेंगे। बुक्स एंड ऑथर की बात करूं मैं DSSSB में, तो आप कभी भी पेपर उठा के देख लो कि कम से कम दो बुक्स के नाम तो पूछे ही गए हैं। तो दो से तीन बुक्स के नाम आपके यहां पूछेंगे और उनके राइटर्स कौन से हैं, चाहे वो लेटेस्ट से हो, चाहे आपका जो आपके हिस्ट्री से रिलेटेड हो, चाहे आपके पॉलिटी से रिलेटेड हो, चाहे आपके इकोनॉमिक्स से रिलेटेड हो, चाहे आपके करंट में रिलेटेड जो बुक है उनसे पूछ सकता है। ध्यान रखेंगे। इंपॉर्टेंट प्लेसेस के बारे में, जैसे आपको पता है कि इंपॉर्टेंट प्लेस कौन कौन सी है, जैसे कई जगहों पे कोई ये इमारतें कैसी हैं, इन इमारतों के बारे में आपको पूछना है, थोड़ा सा इमारतों के बारे में आपको समझना है। उसके बाद अगर मैं बताऊं थोड़ा सा, तो यहां पर आपको ध्यान रखना है इंपॉर्टेंट प्लेसेस में आपको विश्व विरासत स्थल क्या होते हैं, रामसर साइट्स क्या होते हैं, इनके बारे में आपसे पूछा जाएगा। चलिए, अगर फेमस पर्सनालिटीज के बारे में, जैसे कोई आदमी है किसी भी खेल से या किसी भी चीज में अगर संबंधित है, जैसे मान लो अभी जो आपका खेल पुरस्कार दिया गया है, तो इस खेल पुरस्कार में जो फिर खेल पुरस्कारों की घोषणा की गई है, और अभी आने वाले समय में आपको पता है कि जनवरी में, इसी जनवरी में आपको पता है कि पद्म अवार्ड का भी दिया जाएगा, तो उसमें फेमस पर्सनालिटी वहां से संबंधित हो जाते हैं, जो भी आपके करंट में न्यूज में होते हैं वो फेमस पर्सनालिटी यहां से रिलेट किए जाते हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स भी होते हैं आपके, जैसे मान लो पता देता है कि जैसे ओजोन दिवस कब मनाया जाता है, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है, इतने कॉमन क्वेश्चन नहीं लेकिन और भी क्वेश्चंस को कराया जाएगा जिसमें आपको अच्छे तरीके से बताया जाएगा, ठीक ना। इसी तरीके से मिसलेनियस में कुछ चीजें छूट जाती हैं, उनसे आपके तीन से चार क्वेश्चंस बन जाते हैं उनसे। तो ये पैटर्न ट्रेंड एनालिसिस है कि आपको इतने क्वेश्चंस देखने को मिले हैं प्रीवियस ईयर पेपर में। अगर इतने क्वेश्चंस आपके प्रीवियस ईयर पेपर में देखने को मिले हैं तो मतलब ये है कि आपको एक बेहतर और सुव्यवस्थित ढंग से आपको जनरल अवेयरनेस की तैयारी करनी होगी। जब तक आप कैटेगराइज्ड वे में जनरल अवेयरनेस की तैयारी नहीं करेंगे तब तक आप चीजों पे बहुत ही अच्छे तरीके से पकड़ नहीं बना पाएंगे। साथ साथ में मैं बार बार यही कहता हूं कि जब भी आप पढ़ने पढ़ना स्टार्ट करें, पढ़ेंगे तो पढ़ना स्टार्ट करें तो खुद से प्रॉपर नोट्स बना करके चलें, ताकि इससे यह होता है कि आपकी बहुत सारी चीजें यहां पे कवर होती हैं।
कवर इन द मीन्स कि मान के चलो अगर आपने अपने हाथ से अपने चीजों से नोट्स बनाया है तो उन नोट्स से आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलता है, ठीक ना। तो ये सारी चीजें आपकी इन जीएस से रिलेटेड जो स्टैटिक जीके का पार्ट रहा है। अब हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं आपके करंट अफेयर से, जिस करंट अफेयर से लगभग आपके सात से आठ और नौ क्वेश्चंस भी किसी किसी पेपर में देखने को मिले हैं। यानी अगर ज्यादा वेटेज देखा जाए तो ज्यादा वेटेज जो है वो आपके करंट अफेयर से है। किसी किसी पेपर में सात भी देखने को मिला है, छह भी देखने को मिला है, पांच भी देखने को मिला है, लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चंस आपके नौ देखने को मिले हैं। यानी अगर देखा जाए तो वेटेज काफी अच्छा है। और करंट अफेयर के लिए आपको मेहनत करने की बात करें तो करंट अफेयर के लिए बहुत अच्छा मेहनत करना होगा, जिसमें आप लोगों को धीरे धीरे आपको एक एक करके तैयारी शुरू करनी होगी। तैयारी की बात करूं मैं तो करंट अफेयर मिनिमम सिक्स मंथ का कहा जाता है कि सिक्स मंथ का पढ़ो, लेकिन अगर मैं बताऊं कम से कम अगर साल भर का आपने कर लिया तो वेल एंड गुड है, लेकिन सिक्स मंथ का तो आप कम से कम फोकस करो। करंट अफेयर के लिए मैं बता दूं आपसे, करंट अफेयर का पढ़ने का एक तरीका होता है। जैसे मान लो आज आप ये वीडियो देख रहे हो, उस वीडियो से एक टारगेट अपने पास ले लो कि एक दिन प्रीवियसली आप चीजों को तैयार करते हुए चलेंगे, ध्यान रखेंगे। या फिर वन मंथ का ही आप ले लो, वन मंथ का अगर मान के चलो, मान लो आपने टारगेट रख लिया कि हमें दिसंबर का पूरा करंट करना है, इस पूरे करंट में आप जब दिसंबर का पूरा करंट कर लेंगे, इसे कम से कम आप बुक में नोट करते हुए चलेंगे। बुक में जब आप नोट करोगे ना इस चीज को, तो आपके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। यहाँ पे जब अपना नोट्स होगा, अपने तरीके से बात होगी, तो लास्ट में इसे रिवाइज करने में बड़ा आसान होता है। ध्यान रखें, इसे दरकिनार बिल्कुल ना करें। क्यों ना करें? क्योंकि आगे जब चल करके आप जब पीडीएफ से पढ़ना चाहो, लास्ट में इसको पीडीएफ से कवर कर लेंगे, लास्ट में इसको पीडीएफ से कवर कर लेंगे। नहीं, आप एक दिन का पूरा पढ़ो, एक हफ्ते का पढ़ो, डजेंट मैटर। मैं नहीं कहता कि आप एक दिन में कितनी न्यूज आ जाती होगी, रिलेवेंट न्यूज तो बहुत सारी हैं। अगर रेलेवेंट न्यूज की बात करें तो कुछ ही रेलेवेंट न्यूज आती हैं, तो उन रेलेवेंट न्यूज को आप पढ़ते हुए चलेंगे, रेलेवेंट न्यूज को आप समझते हुए चलेंगे। ध्यान रखेंगे, इन सारी चीजों की बात करते हैं तो इस तरीके से इस एक स्मार्ट स्ट्रेटेजी के हिसाब से आप इस जीएस का बहुत ही अच्छे तरीके से तैयार कर सकते हैं। ध्यान रखेंगे, टीम Pariksha Plus के द्वारा अगर मैं बात करूं तो टीम Pariksha Plus के द्वारा अगर बताया जाए तो आपके इस DSSSB के लिए अगर मैं बताऊं तो DSSSB के लिए एक पूरा प्रॉपर कोर्स चलाया गया है। इस प्रॉपर कोर्स में आप क्या, आपको करना क्या है, आपको सीधे गूगल प्ले स्टोर से जाकर के आपको Pariksha Plus ऐप डाउनलोड करना है और Pariksha Plus ऐप डाउनलोड करने के साथ साथ आपको क्या करना है, वहां पर आप पर्टिकुलर जो कोर्स आपको लेना है, यहां देखेंगे आप DSSSB में जेएसए के लिए, एलडीसी के लिए और आपके जो एलडीसी और स्टेनो की वैकेंसी है, उस स्टेनो और जेएसए की वैकेंसी के लिए हम प्रॉपर तरीके से कोर्स लॉन्च किया गया है। जिसकी अगर मैं बात करूं, कॉस्ट की बात करूं तो 599 प्लस जीएसटी है। जिसकी अगर मैं बात करूं टोटल आपकी कॉस्ट जो है आपकी 699 पे आपको यहां बनेगा। यहां 588 प्लस जीएसटी आपका यहां पे कोर्स है। इस कोर्स में आपको पूरा विधिवत अगर मैं कहूं तो पूरी एक प्रॉपर कोर्स चलाई, पूरी एक प्रॉपर जो भी आपकी सिलेबस में है उन सारे कोर्सेज को, उन सारे सिलेबस में जितने सब्जेक्ट्स हैं उन सारे सब्जेक्ट्स को बहुत ही अच्छे तरीके से स्मार्ट वे में कवर कराया जाएगा ताकि आपकी पकड़ जो है इन सारे सब्जेक्ट्स पे बहुत अच्छी बन जाए। तो इसी के साथ आ, सभी लोग अगर आपकी कोई भी क्वेरीज होती हैं, अगर आप ये वीडियो देख रहे हो, वीडियो देखने के बाद अगर आपकी कोई भी क्वेरीज बन जाती हैं तो उन क्वेरीज को जरूर एक बार क्या करें कि आप हमसे शेयर करें कि आपकी जो भी समस्या है, जो भी आपकी प्रॉब्लम है, उस प्रॉब्लम को जरूर बताते हुए चलें। तो चलिए इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। बाकी सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरीके से आपके और इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर के आता रहूंगा मैं। तब तक के लिए सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you everyone, thank you so much, thank you, thank you.